आज से लगभग 2500 वर्ष पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप में छोटे छोटे राज्यों का उदय हो रहा था। एक ओर जहाँ इस क्षेत्र के पूर्वी भूभाग में मगध महाजनपद स्वयं को एक शक्तिशाली राज्य के रूप में स्थापित करने की ओर अग्रसर था, वहीं उत्तर पश्चिम में कहानी कुछ भिन्न ही थी। यहाँ मगध जैसा एक प्रभावशाली राज्य तो नहीं था, लेकिन दो महत्वपूर्ण महाजनपद अवश्य थे। यह महाजनपद थे गंधार और काम्बोज। लेकिन यह महाजनपद मगध जैसे प्रभावशाली और शक्तिशाली नहीं थे। इन दो महाजनपदों के साथ साथ हम देखते हैं कि कई सारे छोटे-छोटे राज्य भी इस क्षेत्र में वर्तमान थे। इस क्षेत्र में किसी प्रमुख शक्ति का न होने के कारण यह छोटे-छोटे राज्य आपस में एक दूसरे से परस्पर लड़ते रहते थे और हम यह भी देखते हैं कि यह सारे राज्य अत्यंत ही समृद्ध थे। तो एक ओर एकता का अभाव और दूसरी ओर समृद्धता के कारण यह राज्य किसी भी शत्रु का एक सरल लक्ष्य बन सकते थे। और आगे चलकर जिसका भय था वैसा ही हुआ। मध्य एशिया में इस समय हकामनी साम्राज्य का उदय हो रहा था और इस साम्राज्य की कुदृष्टि इन समृद्ध राज्यों पर पड़ी और तभी हुआ भारत के पहले विदेशी आक्रमण का आरंभ। हकामनी साम्राज्य की स्थापना छठी सदी ईसा पूर्व में कुरुश या जिन्हें ग्रीक में साइरस कहते हैं उन्होंने की थी और अपने सैन्य अभियानों के कारण साइरस एनाटोलिया तक के क्षेत्र में अपना शासन स्थापित करने में सफल रहे थे। पश्चिमी एशिया के इन क्षेत्रों पर अपना अधिकार स्थापित करने के पश्चात हम देखते हैं कि साइरस की दृष्टि भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम के इन राज्यों पर पड़ी। जैसा कि हम जानते हैं यह राज्य छोटे-छोटे थे और इन राज्यों में एकता नहीं थी, लेकिन यह राज्य अत्यंत ही समृद्ध थे। तो इसी के कारण साइरस को यह लगा कि वह इस क्षेत्र पर अपना अधिकार बहुत ही सरलता से कर लेंगे, लेकिन जैसा साइरस ने सोचा था वैसा नहीं हुआ। हम देखते हैं कि साइरस का पहला सैन्य अभियान अत्यंत ही विफल रहा और ऐसा कहा जाता है कि इस सैन्य अभियान से मात्र सात लोग ही भारतीय सीमा से स्वदेश जीवित लौट पाए थे। लेकिन साइरस इन विफलताओं से पराजय स्वीकार करने वाले व्यक्तियों में से नहीं थे। उन्होंने एक बार पुनः इस क्षेत्र में आक्रमण किया और इस बार उनका यह सैन्य अभियान सफल रहा। इस सैन्य अभियान के कारण हम देखते हैं कि काबुल घाटी के क्षेत्र में हकामनी साम्राज्य का आधिपत्य स्थापित हो गया था। काबुल की घाटी को अपने नियंत्रण में लेने के पश्चात हकामनियों के पास अब एक सुनहरा अवसर था भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र को अपने अधिकार में लेने का। और हम देखते हैं कि लगभग 1518 ईसा पूर्व में हकामनी साम्राज्य के तृतीय सम्राट दारियवह या जिन्हें हम ग्रीक में डेरियस कहते हैं, उन्होंने इस अवसर का लाभ उठाया और गंधार के क्षेत्र को अपने राज्य में मिला लिया, जो उस समय उत्तर पश्चिम के क्षेत्र में व्यापार एवं संस्कृति का केंद्र बिंदु था। गांधार के पश्चात डेरियस ने हिडुस क्षेत्र पर भी अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। विद्वानों के अनुसार हिडुस क्षेत्र सिंधु नदी के पश्चिम में पड़ने वाले क्षेत्र को कहा गया है। इस हिडुस क्षेत्र को अपने अधीन करने के पश्चात हकामनी साम्राज्य की सीमा अब सिंध के रेगिस्तानों तक जा फैली थी। बहुत से इतिहासकारों का यह मानना है कि हकामनी साम्राज्य की सीमा भारतीय उपमहाद्वीप में सिंधु नदी तक थी, लेकिन कुछ इतिहासकारों के अनुसार यह सीमा झेलम नदी तक पहुँचती थी। मेरे विचार में यह कहना कि हकामनी साम्राज्य की सीमा झेलम नदी तक थी, यह गलत होगा। इसका कारण यह है कि जब अलेक्जेंडर भारत पर आक्रमण करने के क्रम में सिंधु नदी को पार करते हैं तो उन्हें इस क्षेत्र में कोई भी हकामनी क्षत्रप नहीं मिलते हैं। क्षत्रप हकामनी साम्राज्य के राज्यपाल या गवर्नर को कहते थे। तो जब अलेक्जेंडर सिंधु नदी पार करके उसके पूर्वी किनारे पर पहुँचते हैं और वहाँ से झेलम की ओर बढ़ते हैं तो उन्हें कोई भी हकामनी क्षत्रप नहीं मिलते। इससे हम यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस क्षेत्र में हकामनी साम्राज्य का शासन नहीं था। लेकिन यह कहना उचित होगा कि सिंधु नदी के पूर्व में हकामनी साम्राज्य का प्रभाव था। यह प्रभाव हमें दो रूप में दिखता है। पहला तो खरोष्टी लिपि के रूप में और दूसरा फारसी उपाधियों के रूप में जो इस क्षेत्र के छोटे-छोटे शासक प्रयोग किया करते थे। डेरियस के बाद उनके उत्तराधिकारी जर्क्सिस का भी इन क्षेत्रों पर अधिकार था। ग्रीक स्रोतों से हमें यह जानने को मिलता है कि जर्क्सिस ने जो ग्रीक राज्यों के विरुद्ध सैन्य अभियान आरंभ करा था, इस सैन्य अभियान में भारतीय मूल के सैनिकों का एक बहुत बड़ा समूह सम्मिलित था। ग्रीक इतिहासकार हेरोडोटस जर्क्सिस के इन भारतीय सैनिकों के बारे में हमको जानकारी देते हैं। वह बताते हैं कि यह भारतीय सैनिक छोटे भाले और बेत द्वारा निर्मित धनुष का प्रयोग किया करते हैं। भारतीय मूल के यह सैनिक भारतीय उपमहाद्वीप के किस क्षेत्र से आते थे, इसकी जानकारी हमको जर्क्सिस की समाधि से मिलती है। जर्क्सिस की समाधि में उनके साम्राज्य के भिन्न-भिन्न सैनिकों की आकृति मिलती है। इन आकृतियों में से दो आकृति भारतीय मूल के सैनिकों की है। एक सैनिक हमको बताया गया है कि हिंदू क्षेत्र का है और दूसरा गंधार का। ग्रीक स्रोतों से हमें यह पता चलता है कि भारतीय उपमहाद्वीप के जो क्षेत्र हकामनी साम्राज्य के अधीन थे, वह हकामनी साम्राज्य के सबसे धनवान और सबसे घनी आबादी वाले प्रांत थे। हेरोडोटस, जो कि एक ग्रीक इतिहासकार थे, उनके अनुसार इस क्षेत्र से हकामनी साम्राज्य को 360 टैलेंट सोना प्राप्त होता था। 360 टैलेंट सोना लगभग 9 टन सोना हुआ। और हेरोडोटस के अनुसार यह जो कर था वह सभी प्रांतों में सबसे अधिक कर था। भारतीय उपमहाद्वीप के इन क्षेत्रों में हकामनी साम्राज्य के शासन का अंत लगभग 330 ईसा पूर्व में डेरियस तृतीय के साथ हुआ, जब वह गौगोमेला के युद्ध में अलेक्जेंडर के हाथों पराजित हुए। इस युद्ध में भी भारतीय सैनिकों का एक समूह हकामनी साम्राज्य की ओर से अलेक्जेंडर के विरुद्ध लड़ा था। जिस समय हकामनी साम्राज्य का अंत हो रहा था, उसी समय भारतीय उपमहाद्वीप के एक बड़े हिस्से में नंदों ने भारत के पहले साम्राज्य की स्थापना कर दी थी। यदि आप इस साम्राज्य की स्थापना के बारे में और जानना चाहते हैं तो कृपया करके यह वीडियो देखें। धन्यवाद।